मैं अपने माँ बाप का इकलौता बेटा था और मेरी तीन बहनें थीं। माँ बाप ने अपनी चादर में रहते हुए हम सबको अच्छा पढ़ाया लिखाया। जब मेरी तालीम मुकम्मल हुई, मैंने नौकरी के लिए बहुत कोशिश की, जबकि मेरा तालीमी रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा था, लेकिन मुझे कहीं भी नौकरी नहीं मिली। मेरे सर पर बहुत ज़िम्मेदारियां थीं। मैं ऐसे ही हाथ पर हाथ रख कर नहीं बैठ सकता था, इसलिए मैंने बाहर जाने का सोचा। ऑस्ट्रेलिया मेरा एक दोस्त रहता था, उसने मेरी बहुत मदद की और मैं काम के सिलसिले में ऑस्ट्रेलिया आ गया। मैं ऑस्ट्रेलिया में काम करने के लिए गया था, लेकिन मुझे कहीं काम नहीं मिल रहा था। एक दिन मुझे पता चला कि एक स्टोर में किसी सफाई वाले की ज़रूरत है। मुझे तो ये काम भी गनीमत लगा, इसलिए मैं वहाँ चला गया। स्टोर की मालिक नेक स्याह फाम औरत थी। इसने मुझे कहा कि तुम ये सफाई करो, अगर मुझे तुम्हारा काम पसंद आया तो मैं तुम्हें नौकरी पर रख लूँगी, दूसरी सूरत में तुम्हें आज के दिन की मज़दूरी मिल जाएगी। मुझे तो एक दिन की मज़दूरी भी बहुत थी कि मैं ख़ुद पिछले कई दिनों से भूखा था और इसलिए मैंने बहुत अच्छे तरीके से सारे स्टोर की सफाई की। जब मैं अंगूठी वाले रैक के पास पहुंचा तो वहाँ इतनी खूबसूरत अंगूठियाँ थीं कि मैं थोड़ी देर खड़ा होकर इन्हें देखने लगा, क्योंकि मुझे बचपन से ही अंगूठी पहनना बहुत पसंद था। हर इंसान का कोई शौक़ होता है और मुझे अंगूठी पहनने का शौक़ था, जो गुर्बत की वजह से कभी भी पूरा नहीं हुआ था। हाँ, कभी कभार रेड़ी से ख़रीद कर कोई अंगूठी पहन लिया करता था, लेकिन इतनी अच्छी और उम्दा अंगूठियाँ मैंने कभी नहीं पहनी थीं। एक अंगूठी ऐसी थी जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और इसका डिज़ाइन भी बहुत अजीब था। इस अंगूठी से मेरी नज़र ही नहीं हट रही थी। मैंने सारे हिस्से की सफाई कर दी, एक एक रैक की एक एक अंगूठी की सफाई की, लेकिन फिर भी मेरी नज़र इस पर जा रही थी। मैंने देखा कि उस हिस्से में कोई वर्कर नहीं है और मुझे कोई भी नहीं देख रहा, तो मैंने चुपके से वो अंगूठी चुरा ली थी। थी तो ये गलत बात, लेकिन कभी कभार इंसान भी अपने शौक़ के हाथों गलत काम कर देता है और मैंने भी वही गुनाह किया था। वहाँ से फ़ारिग होने के बाद जनरल स्टोर की मालकिन के पास गया तो इसने ख़ुद पूरे स्टोर का राउंड लगाया और इसे मेरा काम, मेरी सफाई करने का अंदाज़ बहुत पसंद आया। इसलिए इसने कहा कि तुम रोज़ाना यहाँ आ जाया करो, हम तनख्वाह की बात बाद में कर लेंगे। उस दिन की मज़दूरी इसने मेरे हाथ पर रखी, जो मेरी तवक्का से भी ज़्यादा थी। मैं बहुत ज़्यादा खुश था। उस दिन मैंने पेट भर कर खाना खाया। मैं एक होटल के बरामदे में रहा करता था, क्योंकि वो होटल का मालिक पाकिस्तानी था और इसने अपना हम वतन होने की वजह से मुझे बरामदे में जगह दे दी थी।
उस दिन होटल में जाकर अपनी मखसूस हिस्से में बिस्तर पर बैठा तो मुझे फ़ौरन अंगूठी का ख्याल आया और मैंने उस अंगूठी को जेब से निकाल कर उंगली में पहन लिया। पहनते ही इस अंगूठी का डायल रोशन हो गया। मुझे लगा कि ये अंगूठी इंसानी जिस्म के साथ टच होने की वजह से चलती होगी। इस तरह की टेक्नोलॉजीज़ आजकल आ रही हैं जो इंसान की नब्ज़ की वजह से चलती हैं। मुझे कुछ ना कुछ तो इनके बारे में पता था, इसलिए मुझे कुछ अजीब नहीं लगा। मेरे लिए वो रात खुशी की रात थी और मुझे रात भर खुशी से नींद नहीं आई, क्योंकि मेरे बचपन की ये ख्वाहिश पूरी हो रही थी। मैं थोड़ी देर सोता था, फिर उठकर अंगूठी को देखने लगता। कभी थोड़ी देर आंख लगती तो फिर उठ जाता। मेरी ख्वाहिश जो बचपन से हसरत बन गई थी, उम्दा और कीमती अंगूठी पहनने की, वो आज भी गलत काम के ज़रिए से ही सही पूरी हुई थी और मैं बहुत ही ज़्यादा खुश था। दूसरे दिन सुबह मैं मामूल से ज़्यादा खुश और फ्रेश था। मैं जल्दी जल्दी स्टोर में जाना चाहता था क्योंकि वहाँ बहुत सी कीमती अंगूठियाँ थीं। अगरचे मैं सारी पहन तो नहीं सकता था, लेकिन देख तो सकता था और वैसे भी वहाँ मुझे काम मिल गया था। स्टोर पर जाने से पहले मैंने वो अंगूठियाँ उतार दीं और हिफाजत से अपने लिबास की जेब में रख दीं। जब मैं स्टोर में पहुंचा तो मालकिन नहीं आई थी, इसलिए मैंने खुद ही काम शुरू कर दिया। सुबह सुबह का वक्त था, अभी सारे वर्कर भी नहीं आए थे और गाहक तो बिल्कुल नहीं थे और यही वक्त सफाई का होता है। मैं हर जगह से बड़ी जल्दी जल्दी सफाई कर रहा था क्योंकि एक तो मैंने इससे अगले दिन बहुत तफसीली सफाई की थी और आज मुझे जल्दी भी थी ताकि मैं जल्दी से अंगूठियों वाले हिस्से में पहुंचूं और बाकी सारी अंगूठियों को देखूं। मैं यहाँ से काम जल्दी ख़त्म करके वापस जाना चाहता था ताकि जेब में मौजूद अंगूठी को पहन सकूं। मैं काम ख़त्म ही करने वाला था जब मुझे मालूम हुआ कि स्टोर की मालकिन आ गई है और उन्होंने कहा है कि मैं काम ख़त्म करके पहले इनसे मिलूं। मैंने अपना काम जल्दी जल्दी ख़त्म किया और मालकिन के कैबिन की तरफ चला गया। मालकिन ने मुझे देखते ही कहा कि तुमने जो हरकत कल की है वो मुझे मालूम हो गई है और मैंने तुम्हारी चोरी पकड़ ली है, लेकिन मैं तुम्हें पुलिस के हवाले नहीं करूँगी। मैं तो इसकी बात सुनकर डर गया था क्योंकि यहाँ पर चोरी की सज़ा बहुत सख्त होती है, लेकिन जब इसने कहा कि मैं तुम्हें पुलिस के हवाले नहीं करूँगी तो मुझे कुछ तसल्ली हुई। मैंने इनसे कहा कि मुझे अंगूठियाँ बहुत ज़्यादा पसंद हैं, बस अपनी पसंद और ख्वाहिश के हाथों मजबूर होकर मैंने ये हरकत की है। अंगूठी मेरे पास है, मैं आपको वापस कर देता हूँ। लेकिन उन्होंने कहा कि तुम्हारा जुर्म बहुत बड़ा है और तुम अच्छे तरीके से जानते हो कि इस मुल्क में इस जुर्म की सज़ा कितनी ज़्यादा है, इसलिए अगर मैं तुम्हें पुलिस के हवाले नहीं कर रही तो इसमें मेरी एक शर्त होगी।
मैंने इनसे पूछा कि कौन सी शर्त है, मुझे हर शर्त मंजूर है। उन्होंने कहा कि तुम्हें मेरे घर मेरे साथ चलना होगा और वहाँ काम करना होगा। मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं थी। इस स्टोर में काम करना और एक घर में काम करना मेरे लिए एक बराबर था। मैं बहुत खुशी से उस औरत के घर जाने पर तैयार हो गया। औरत ने उसी वक्त मुझे अपनी गाड़ी में बिठाया और अपने घर ले गई। इसका घर क्या था? एक छोटा सा फ्लैट था जो दो कमरे, एक टीवी लॉन्च और एक किचन पर मुश्तमिल था। दोनों कमरों के साथ अलग अलग अटैच बाथ थे। और बस इसने मुझे कहा कि मुझे अभी यहीं रहना होगा और इसके घर के काम करने होंगे। मैंने कहा मुझे मंजूर है। अंगूठी इसने मुझसे मांगी नहीं और मैंने इसको दी नहीं। वो तो मुझे फ्लैट में छोड़कर वापस चली गई। इसके जाने के बाद मैंने तसल्ली से सारा फ्लैट घूम फिर कर देखा और फिर एक सिरे से सफाई का काम शुरू कर दिया। लेकिन उस औरत के जाने के बाद मैंने वो अंगूठी अपनी जेब से निकाल कर पहन ली थी और अब इसको पहनने की वजह से मेरे अंदर की खुशी दोबारा लौट आई थी और मैं खुशी खुशी सारे काम कर रहा था। वो एक छोटा सा फ्लैट था और इसकी सफाई करते हुए मुझे ज़्यादा वक्त नहीं लगा और मैंने थोड़े ही वक्त में इसकी बड़ी तफसीली सफाई कर ली। इसके बाद अपने लिए खाना बनाया और उधर ही बैठकर खाया और टीवी देखने लगा, क्योंकि मालकिन जाते हुए फ्लैट से बाहर लॉक कर कर गई थीं। मुझे मालूम था कि वो ये काम क्यों करके गई हैं। इन्हें लगता था शायद मैं यहाँ से भाग ना जाऊँ, क्योंकि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था यहाँ से भाग कर मैं जाता। जाता भी तो कहाँ, मेरा कौन सा ठिकाना था। फिर जो काम के लिए मारा मारा फिरना पड़ता है, अगर मैं यहाँ से भाग जाता तो मालकिन पुलिस में कंप्लेन कर देती और मुझे पूरे ऑस्ट्रेलिया में कहीं जगह ना मिलती। इसलिए मेरा यहाँ से जाने का कोई इरादा नहीं था। रात को जब मालकिन के वापस आने का वक्त हुआ तो मैंने इनके लिए भी खाना तैयार करके रख दिया। मालकिन वापस आईं तो खाना देखकर बड़ी खुश हुईं। खाने के बाद मैंने सारे बर्तन उठाकर धोए और इसके बाद मालकिन ने कहा कि वो अपने लिए खुद ही कॉफ़ी बना लेंगी। मुझे भला क्या एतराज़ हो सकता था, इसलिए मैं अपने कमरे की तरफ चला गया। मालकिन के आने के बाद मैंने दोबारा वो अंगूठी उतार कर जेब में डाल दी थी। मैं नहीं चाहता था कि मालकिन की नज़र उस अंगूठी पर पड़े तो मुझसे वापस ले लें, इसलिए जल्दी जल्दी कमरे में जाना चाहता था ताकि वो अजीब अंगूठी दोबारा पहन लूँ। मैं कमरे में जाता ही अपने बिस्तर पर लेटा तो अंगूठी दोबारा निकाल कर पहन ली। थोड़ी देर बाद ही मुझे अपने दरवाजे के बाहर लॉक बंद होने की आवाज़ आई और मैं मुस्कुरा दिया। मुझे मालूम था कि मालकिन लॉक क्यों लगा रही हैं, ये ना हो वो सो रही हों और मैं रात का फ़ायदा उठाकर भाग जाऊं।
मैं भागने वाला तो नहीं था, लेकिन मालकिन के डर पर मुझे हंसी आ रही थी। बहरहाल मैंने इस पर कोई एतराज़ नहीं किया और शबो रोज़ ऐसे ही गुजरने लगे। मुझे यहाँ रहते हुए महीना हो गया था और इसमें ये मामूल जारी था। जाते हुए मालकिन फ़्लैट को बाहर से लॉक लगा जाती, पूरे फ्लैट में मैं आज़ाद होता था। और जब वो घर वापस आती, खाना खाने के बाद अगर मेरा दिल भी होता बाहर बैठने का तो मुझे ज़बरदस्ती मेरे कमरे में भेज देती और लॉक लगा देती। एक महीना पूरा होने के बाद मुझे मेरी मालकिन ने एक लाख पाउंड का चेक दिया कि ये तुम्हारी तनख्वाह है। मुझे बड़ी हैरत हुई कि मैं घर में सारा दिन फारिग होता हूँ, कोई ख़ास काम भी नहीं करता, लेकिन मालकिन ने फिर भी मुझे इतनी ज़्यादा तनख्वाह दी है। मैंने मालकिन से इजाज़त मांगी कि मैं बाहर जाकर ये पैसे अपने घर वालों को भेजना चाहता हूँ और कुछ अपनी शॉपिंग भी करना चाहता हूँ, तो इसने कहा कि मुझे इस फ्लैट से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है। उन्होंने ख़ुद ही मुझसे मेरे घर वालों का अकाउंट नंबर लिया और पैसे ट्रांसफ़र कर दिए। मेरी ज़रूरत की चीज़ों की मुझसे लिस्ट बनवा कर ले गईं और ख़ुद ही शॉपिंग करके ले आई थीं। इस महीने में कम अज़ कम इन्हें मुझ पर एतबार हो जाना चाहिए था कि मैं कभी नहीं भागूंगा। और वैसे भी जो अंगूठी मैंने चुराई थी वो इतनी ज़्यादा कीमती भी नहीं थी कि इसके लिए इतने ज़्यादा पैसे भी खर्च करती और एक आदमी को भी कैद करके रखती। एक दिन मैंने बातों बातों में इसकी कीमत पूछी थी और इसकी कीमत सिर्फ तीन हज़ार डॉलर्स थी। और मज़े की बात यह कि वो अंगूठी अब भी मैं घर में पहने रहता था, मालकिन के सामने भी, क्योंकि मालकिन ने मुझे ख़ुद इजाज़त दी थी कि वो अंगूठी मुझे इससे छुप कर पहनने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपना शौक़ इसके सामने भी पूरा कर सकता हूँ। वो अंगूठी वाटरप्रूफ थी, इसलिए मुझे काम करते हुए भी इसे उतारने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी और वो अंगूठी चौबीस घंटे मेरी उंगली पर ही होती थी। लेकिन मैं मर्द था, आज़ाद पंछी था, बाहर का आदमी था और मैं सिर्फ एक अंगूठी की वजह से एक छोटे से फ्लैट में बंद होकर रह गया था। मैं कुछ भी कर लेता, मैं बाहर नहीं जा सकता था। दिन के वक्त तो मैं फिर भी फ्लैट में घूमता फिरता रहता, टीवी लगा लिया करता था, लेकिन रात को मुझे हर सूरत में बंद कर दिया जाता। कभी मेरा दिल भी होता कि मैं बाहर लाउंज में रहूं या थोड़ी देर टीवी इंजॉय कर लूं, लेकिन मेरी मालकिन मुझे ज़बरदस्ती मेरे कमरे में बंद कर देती और मैं इन सब से तंग आ चुका था। मुझे यहाँ रहते हुए तीन माह हो चुके थे। इन दिनों में मैं बिल्कुल बाहर की दुनिया से कट कर रह गया था। पैसे बाकायदगी से मेरे घर पहुँच रहे थे, मेरी सारी ज़रूरियात पूरी हो रही थीं और जो मेरी बचत होती थी इनके बारे में कभी पलट कर नहीं पूछा था कि पैसे कहाँ गए। जो कहता था अपनी ज़रूरत की जो बात करता वो पूरी हो जाती और मेरी मालकिन कभी मुझसे पैसे भी नहीं लेती थीं, सिर्फ मेरी तनख्वाह में से एक मखसूस हिस्सा मेरे घर भिजवा दिया करती। दिन के वक्त घर में बात भी कर लिया करता था, लेकिन इसके अलावा रात के वक्त मैं अपने घर भी बात नहीं कर सकता था।
मुझे गुस्सा आने लगा था और हकीकत में मैं चाहता था कि यहाँ से भाग जाऊँ। सारा दिन जब मुझे कोई काम नहीं होता था, रात को मुझे नींद नहीं आती थी। वैसे भी इंसान एक जगह बंद रहकर चिड़चिड़ा सा हो जाता है और कुछ दिनों से मुझे सारी सारी रात नींद नहीं आती थी। मैं सारी रात कमरे में टहलता रहता था। मेरे कमरे में कोई खिड़की नहीं थी। बाहर जाने का सिर्फ एक ही रास्ता था और वो था दरवाज़ा, जिसको मेरी मालकिन ने लॉक लगा दिया था। पहले तो मैं रात को सो जाया करता था, इसलिए मुझे कुछ मालूम नहीं होता था, लेकिन अब क्योंकि सारी सारी रात जागता रहता था, इसलिए मुझे मालूम होता था कि मुझे कमरे में बंद करने के बाद फ्लैट में कोई ना कोई तो होता है, कुछ ना कुछ मसला चल रहा है कि मुझे बाहर से आवाज़ें आती रहती थीं, कभी कुछ चीज़ें उठाने की, कभी बातों की, बल्कि अजीब ही तमाशा होता रहता था। लेकिन इस बारे में मैं कुछ नहीं जानता था कि वो जो भी तमाशा था मेरे कमरे में बंद होने के बाद ही होता था। मुझे यहाँ रहते हुए क्योंकि बहुत अरसा हो गया था, इसलिए मुझे मालूम था कि कौन सी चीज़ कहाँ होती है और घर की चाबियाँ कहाँ होती हैं, वो मुझे मालूम था। इसलिए एक दिन मैंने अपने कमरे की एक्स्ट्रा चाबी छुपा ली और रात को जब मालकिन मुझे बंद करके गई तो थोड़ी देर के बाद ही मैं उस चाबी से दरवाजे का लॉक खोलकर चुपके से बाहर आ गया। लेकिन बाहर आने के बाद जो मैंने देखा वो मेरे कदमों के नीचे से ज़मीन निकालने को काफ़ी था। मुझे अपनी आंखों पर तो यकीन ही नहीं आया था कि मैंने एक सेकंड से भी कम अरसे में वापस अपने कमरे में दौड़ लगा दी और कमरे का दरवाज़ा बंद करके लेट गया। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं दोबारा बाहर जाता। मुझे यहाँ से डर लगने लगा था। मैं चाहता था कि किसी तरह भी यहाँ से जान छुड़ा लूँ और निकलकर वापस अपने माँ बाप के पास चला जाऊँ, लेकिन ये कैद हमेशा की थी, क्योंकि मुझे अंदाज़ा हो गया था कि ये औरत कभी भी मुझे यहाँ से नहीं निकालेगी। हैरत का झटका तब लगा जब इस वाक़ये के तीन दिन बाद ही उस औरत ने मुझे कहा कि तुम घर में रहकर तंग हो गए हो, तो इसलिए आओ बाहर घूमने चलते हैं। मुझे बड़ी हैरत हुई कि मुझे बाहर कैसे ले जा सकती है, लेकिन मैं बहुत खुश हुआ कि कम अज़ कम मुझे बाहर तो लेकर जाने को तैयार है, इसलिए मैं खुशी खुशी इसके साथ चल पड़ा। मुझे लेकर वो एक पार्क में गई, लेकिन इधर भी मेरे साथ साथ रही। मुझे इसके साथ रहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। मैंने इतने अरसे बाद बाहर की दुनिया देखी थी और मुझे यूं लग रहा था कि मैं सारी दुनिया को पहली दफ़ा देख रहा हूँ। उस दिन जब हम वापस आए तो मैं बहुत ज़्यादा खुश था, लेकिन एक बात है कि वहाँ घूमते फिरते मुझे अपनी कलाई में वाइब्रेशन का एहसास होता रहा था। शायद अंगूठी भी इतने अरसे बाद सूरज की रोशनी को देखकर वाइब्रेट हो रही थी, लेकिन मैंने इस पर ज़्यादा गौर ना किया और फिर ये सिलसिला चल निकला। हर दूसरे तीसरे दिन वो स्टोर से जल्दी आ जाती और मुझे साथ लेकर घूमने जाती, लेकिन हमेशा वो जगह होती जो बहुत ही ज़्यादा गुंजान होती थी।
और वो मुझ पर उकाब की नज़र रखती थी, हर जगह मेरे साथ साथ रहती। मैं तो ये सोच रहा था कि घर से बाहर निकलना शुरू हो गया है तो किसी जगह मौका पाकर मैं आगे पीछे हो जाऊंगा और पाकिस्तान वापस चला जाऊंगा, ताकि इस कैद से तो मेरी जान छूटे। लेकिन शायद उस औरत को भी मेरे इरादों की खबर हो गई थी। इसने मुझ पर उकाब की नज़र रखना शुरू कर दी थी। हमेशा की तरह मेरा बहुत ख्याल रखती थी, लेकिन उस रात के बाद मुझे उससे डर लगने लगा था। मुझे यकीन था कि मेरी ज़िंदगी बहुत कम रह गई है। मैं नहीं मरना चाहता था। अपने माँ बाप के पास जाकर कुछ टाइम गुजारना चाहता था, लेकिन यहाँ से निकल कर जाता तो शायद अपनी तबाही मौत ही मरता। लेकिन यहाँ से निकलना ही तो सबसे मुश्किल काम था। मैं आज़ाद होकर भी कैदियों जैसी हालत में था। जैसे जेल के कैदियों को कहीं बाहर लेकर जाते हैं तो इनके साथ मौजूद सिपाही साथ साथ रहता है, कभी इनकी मर्ज़ी से नहीं आने जाने देता, बल्कि ऐसा ही मेरे साथ था। लेकिन सरशाम ही मुझे कमरे में बंद करने का सिलसिला अभी भी जारी था। अभी तो मेरे पास चाबी थी, लेकिन मेरी हिम्मत ही नहीं होती थी कि मैं दरवाज़ा खोल कर बाहर निकल जाऊं। इसी को अपनी ज़िंदगी समझकर चुप करके बैठ गया था। शायद मेरी ज़िंदगी ऐसी ही लिखी थी। इतना बड़ा गुनाह तो नहीं किया था, लेकिन शायद इस गुनाह की सज़ा बहुत बड़ी थी। और फिर एक दिन रात को मैं अपने कमरे में सो रहा था तो मुझे यूँ महसूस हुआ कि जैसे मेरे कमरे के दरवाज़े पर कोई मौजूद हो। मुझे बड़ी हैरत हुई और डर भी लगा, क्योंकि उस रात का गुजरा हुआ मंज़र मेरी आंखों के सामने आ गया। लेकिन मैं चुप करके लेटा रहा। थोड़ी देर बाद दरवाज़ा खुला और दो आदमी अंदर दाखिल हुए। कमरे में अंधेरा था, इसलिए मैं इनके चेहरे तो ना देख सका। इनमें से एक ने मेरी नाक पर कोई चीज़ रखी और फिर मुझे कुछ होश ना रहा। जब दोबारा मुझे होश आया तो मैं कमरे में मौजूद था। वो कमरा अजीब सा था, बिल्कुल लाइब्रेरी लग रहा था। रंग बिरंगी मशीनें, केमिकल और न जाने क्या कुछ वहाँ पड़ा था कि लोग वहाँ काम कर रहे थे। मुझे होश में आता देखकर कुछ लोग फ़ौरन मेरी तरफ लपके। मैंने पूछा कि मैं कहाँ हूँ और ये सब क्या है, तो एक साहब ने बताया कि तुम लेबोरेटरी में हो, घबराओ नहीं, तुम ठीक हो। मेरी आंखों के सामने वो रात घूम गई और मैं बहुत ही ज़्यादा खौफजदा हो गया, लेकिन मैं कर ही क्या सकता था। और थोड़ी देर बाद ही मेरी मालकिन के साथ एक और आदमी वहाँ आया। मालकिन मुझे देखकर मुस्कुराने लगी। इसने कहा कि मुझे मालूम है तुम शायद खौफजदा हो रहे हो, तुम अब बिल्कुल ठीक हो और आज़ाद भी। तुम जहाँ जाना चाहते हो वहाँ जा सकते हो। मैंने इनसे पूछा कि ये सब क्या है, मैं कहाँ पर हूँ और क्या हुआ था। तब उन्होंने कहा कि अब मुझे बताने में कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि इनका काम ख़त्म हो चुका है।
मैंने पूछा कि ये सब क्या था? उन्होंने बताया कि जो अंगूठी मैंने चोरी की थी वो कोई आम अंगूठी नहीं थी, बल्कि स्पेशल डिज़ाइन की हुई थी। जो कोई वो पहनता था, इसके जिस्म में खून के साथ एक चिप शामिल कर दी जाती थी, जिसके ज़रिए हम उस बंदे के इर्द गिर्द होने वाले तमाम वाक़यात को आसानी से देख सकते थे। ना सिर्फ देख सकते थे बल्कि सुन भी सकते थे। लेकिन इसके लिए स्पेशल किस्म के ब्लड ग्रुप की ज़रूरत थी, जो कि बहुत कम लोगों का होता है, ए बी नेगेटिव। और ये बहुत ही इब्तदाई मरहले पर होने वाली तहकीक थी। वो अंगूठी तो वहाँ पर इसलिए रखवाई गई थी कि अगर कोई ऐसा बंदा होता है जिसका ब्लड ग्रुप ए बी नेगेटिव हो, तो हम किसी तरीके से वो अंगूठी इसको दे सकते हैं, ताकि वो इसको पहने तो हमें महसूस हो कि हमारा तजर्बा कामयाब हुआ है या नहीं। लेकिन अब हुआ कुछ ऐसे कि वो अंगूठी तुमने चोरी कर ली और चोरी करने के बाद वो पहन भी ली, और सबसे बड़ी बात यह कि तुम्हारा ब्लड ग्रुप ए बी नेगेटिव था। इस वजह से वो चिप एक्टिवेट हो गई और इसके एक्टिवेट होने से ही हमें पता चला और हमने टेलीव्यू के ज़रिए से देख लिया कि अंगूठी किसके पास है। दूसरे दिन जब तुम्हारे पास अंगूठी का पता चला तो तुम्हें जानबूझकर मैं यहाँ लेकर आई। हमने तुम्हें यहाँ रखकर हर किस्म के तजर्बात किए। इस अंगूठी के लिए हम ब्लड ग्रुप की बंदिश को ख़त्म करना चाहते थे कि किसी भी ब्लड ग्रुप में वैसे ही काम करे, और तुम्हें घर के अंदर बंद करने का मकसद सिर्फ इतना था कि कहीं तुम वो अंगूठी लेकर फ़रार ना हो जाओ, और हमें अभी बहुत ज़्यादा काम करना था इस मौजू पर, और हमें ये भी देखना था कि इसकी वजह से जिस्म पर या ज़हन पर कोई असरात मुरत्तब तो नहीं होते, या फिर इस बंदे के अंदर किसी किस्म की कोई चेंज तो नहीं पैदा होता जिससे इस बंदे को एहसास हो कि इसके अंदर कोई एक्स्ट्रा चीज़ मौजूद है। लेकिन तीन महीने तुम्हारे ऊपर तजर्बा करने के बाद हमें मालूम हो गया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, और तुम्हारे जहन में जो भागने की बातें चलती थीं वो सारी हमें मालूम हो जाती थीं। और सबसे बड़ी बात यह कि जिस रात दरवाज़ा खोल कर तुम बाहर आए थे और तुमने वो सब देखा था, उस रात भी हमें मालूम हो गया था, लेकिन हमने इसको इग्नोर किया। तुमने यही देखा था कि हम लोग मुख्तलिफ जार्स में खून रख कर बैठे थे और इनको बोतलों में भर रहे थे, और कभी क्या और कभी क्या। हम लोग खून पर बात कर रहे थे, वहाँ बैठकर मुख्तलिफ खूनों पर तजर्बा कर रहे थे, और तुमने न जाने क्या समझ लिया कि जैसे हम कोई कातिल हैं, क्योंकि उस वक्त काम करने की वजह से हम सबका हुलिया बाकायदा कातिलों जैसा ही हुआ था। और मैं ख़ुद एक साइंसदान हूँ और स्टोर इसलिए चलाती हूँ ताकि पार्ट टाइम कोई काम हो और आमदनी का ज़रिया हो, और अब हमें कामयाबी मिल गई है। तुम्हें बाहर ले जाने का मकसद यही था कि तुम्हारे इर्द गिर्द हरकत हम मालूम करते रहें, और वो हमें बहुत अच्छे से मालूम हो गई।
इस अंगूठी की कारकर्दगी में जो कमियां थीं वो हमने तीन महीनों में ख़त्म कर दी हैं और किसी भी ब्लड ग्रुप वाले पर वैसे ही काम करेगी जैसा कि ये तुम पर करती रही है। लेकिन तुमने हमारा बहुत साथ दिया, इसलिए हमने तुम्हें पैसे दिए हर महीने, और अब तुम हमारी तरफ से आज़ाद हो, जहाँ चाहो जा सकते हो, क्योंकि हमने अंगूठी तुम्हारे बाजू से उतार ली है और वो चिप तुम्हारे अंदर गई थी वो भी हमने निकाल ली है। अब तुम बिल्कुल आज़ाद हो, हम तुम्हें बिल्कुल चेक नहीं कर सकते। मैं तो भी किसी भी तरीके से पाकिस्तान भागने की जल्दी में था, लेकिन मुझे मालूम हुआ कि मैं बिल्कुल आज़ाद हो चुका हूँ, तो मैंने इनसे कहा कि आप जानती हैं कि मेरे पास कोई काम नहीं है, मुझे कोई काम दिलवा दीजिए, मैं यहीं रहना चाहता हूँ। इन लोगों ने मुझे अपनी लैब में सफाई सुथराई का काम दे दिया और मैं जो यहाँ से भागने की जल्दी में था, इन सब से खौफजदा था, अब इन्हीं के साथ मिलकर काम करने लगा।